आपने ये गाना तो सुना ही होगा, नाम गुम जाएगा, चेहरा ये बदल जाएगा, मेरी आवाज़ ही मेरी पहचान है, घर याद रहे। इसको आवाज़ दी थी लता मंगेशकर जी ने। उनकी आवाज़ इतनी सुरीली थी कि अमेरिका ने लता मंगेशकर का गला कई लाख डॉलर देकर खरीद लिया था, जो उनके मरने के बाद उनके गले पर रिसर्च करेंगे कि आखिर उनके गले में ऐसी कौन सी खासियत है कि उनकी आवाज़ इतनी सुरीली है। आज 16 April world voice day या विश्व awaaz Divas, जिसकी शुरुआत 1999 में ब्राज़ील से हुई। मनुष्य के जीवन में वॉइस यानी आवाज़ प्रकृति का एक बेहद खूबसूरत गिफ्ट है और इसी के ज़रिए हम खुद को दूसरों के आगे अपनी बात रखने में समर्थ हो पाते हैं। April यानी आज के ही दिन पूरी दुनिया, पूरा वर्ल्ड विश्व awaaz Divas मनाता है। ये दिन हमारे दैनिक जीवन में बोलने के मूल्य से के बारे में जागरूक करता है, साथ ही ये अच्छी आदतें विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करता है। आज के समय में बहुत से लोग शराब पीकर, धूम्रपान करके और चिल्लाकर अपनी आवाज़ का दुरुपयोग करते हैं। हालांकि कुछ अच्छी आदतें और स्वास्थ्य अभ्यासों के साथ ही किसी भी प्रकार के तनाव या बीमारी को दूर किया जा सकता है। इसका उद्देश्य बहरेपन से शिकार लोगों को उनके अधिकारों के बारे में जागरूक करना है तथा उनके बेहतर इलाज के लिए सुविधाएं मुहैया करवाना है। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा 2021 में जारी एक रिपोर्ट पर नज़र डालें तो दुनिया भर में तेज़ी से लोग इस समस्या से ग्रस्त होते जा रहे हैं।